एक फोजी का दर्द क्या होता है उन कुर्सीवारों को दिखाना चाहूंगी बताना चाहूंगे फोजी की मजबूरी हमें मत चुट्ती दो हमें मत चुट्ती दो मत भत्ता दो बस काम यही अब करने दो चाहे वेतन आगा कर दो पर कुतों में गोली भरने दो हर हर मोधी घर घर मोधी यह नारा सर के पार गया इक दो कोडी का जेहादी सैनिक को थपड मार गया अरे थपड खाए गदारों के इतने भी मजबूर नहीं हम भारत मा के सैनिक हैं कोई भड़े के मजदूर नहीं अब और नहीं लाचार करो हम जीते जी मर जाएंगे खुद को देख न पाएंगे इस वर्दी पर शरमाएंगे फोजी वर्दी पर शरमाएंगे या तो कस्मीर उन्हें दे दो अरे सुन लो सुन लो दिल्ली वालो सुन लो या तो कस्मीर उन्हें दे दो या आरपार का काम करो अब सैना को दो जिम्मेदारी तुम दिल्ली में आराम करो तुम कुरसी पे आराम करो इस राजनीती ने गाटी को सरदर्द बना कर चोड़ा है भारत के विर्जवानों को ना मर्द बना कर चोड़ा है मा का आचल सुच रहे हम गागी भी बन सकते है दिल्ली गर यूही मोन रही हम बागी भी बन सकते है हम बागी भी बन सकते हैं एक मा कस्मीर में पिटने वाले फोजी बेटे से क्या कहती है जब देखती है कि उसका बेटा किस तरह गदारों से थपड़ खा रहा है तो क्या कहती है कि फोन किया माने बेटे को तूने नाक कताई है तेरी बेहना से सब कहते बुझ दिल तेरा भाई है बुझ दिल तेरा भाई है अरे ऐसी भी क्या मजबूरी थी एए बेटा ऐसी भी क्या मजबूरी थी ऐसी क्याला चारी थी कुछ कुछ कुटों की टोनी कैसे तुम सेरों पर भारी थी तुम सेरों पर भारी थी गीदर बेटा पैदा करके वो मा कहते है एक फोजी से के गीदर बेटा पैदा करके मैंने कोखला जाई है तेरी बेहना से सब कहते बुजदिल तेरा भाई है बुजदिल तेरा भाई है अब वो फोजी अपनी मा के बात सुनकर कहता है के मा इतना भीला चार नहीं था मा मेरी मजबूरी थी उपर से फर्मान नहीं था चुपपी बहुत जरूरी थी सरकारे ही पिटवाती है मा हम को उन दगदारों से गोली का आदेश नहीं है दिल्ली के दरबारों से गिन गिन कर मैं बदला लूँगा कसम याज खाता हूँ तु गुड़िया से कैदे मा ना बुजदिल उसका भाई है सुननकर नाटा लो तो उतना बातो को अनहो reasonably होने से पहले फैला दो इन बातो को तुम फैला दो इन बातों को, बहना के सच्चे भाई हो, तो सब को बता दो इन बातों को, एक फोजी का दर्द, भारत मता की जे, भारत मता की जे, भारत मता की जे.